वीडियो। तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं वी आई का जो न्यू सिम कार्ड है उसका APN setting चेंज हो चुका है। तो पहले के जो APN setting है उस पर internet speed स्लो आ रही है, तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ और total APN setting access point name आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। तो स्टार्ट कर देते हैं। पहले मैं आपको पुराने वाले जो APN है उसका स्पीड बताऊंगा और उसके बाद में आपको बताऊंगा न्यू APN का स्पीड। तो स्टार्ट कर देते हैं हम। उसमें जाने के बाद आपको चले जाना है SIM card and mobile networks में, और उसके बाद में आपको जाना है vodafone idea का जो सिम कार्ड यहाँ पे दिखा रहा है इसमें। तो उसके मैं यहाँ पे Redmi Note 8 use कर रहा हूँ, आप कोई भी फ़ोन में आप जा सकते हो। सिम कार्ड एंड नेटवर्किंग में आपको सेटिंग्स में जाना है, वहाँ पे आपको एक्सेस पॉइंट नेम आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे वोडाफोन की सेटिंग्स है, वोडाफोन मोबाइल कनेक्ट, ठीक है। तो इसको हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे तो डिफ़ॉल्ट में आपको यही सेटिंग मिले जा रही है, तो इसमें मैं आपको स्पीड बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं हम सबसे पहले चेक कर लेता हूँ, यूट्यूब ऑन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ऊपर स्पीड मीटर मेरा ऑन है, तो आप यहाँ पे आराम से चेक कर सकते हो। ऊपर में तो 15 के बी पी एस स्पीड आ रही है, जो कि बेकार है एकदम, 14 15। और यहाँ पे मेरा यूट्यूब आप देख सकते हो लोड भी नहीं हो रहा है। आप देख सकते हो इधर कनेक्शन भी ठीक है 4G का। तो यहाँ पे बहुत ही देर लगा यहाँ पे ऑन होने के लिए, तो इतना स्लो स्पीड आ रहा है। तो यहाँ पे कहीं पे भी देखने को नहीं मिल रहा है कि 50 के बी पी एस के भी ऊपर जाए। तो यहाँ पे 2G का स्पीड मुझे लग रहा है कि दे रहा है अभी, 3G का तो नॉर्मली 300 से 500 के बी पी एस आ जाता है नॉर्मल सिग्नल स्ट्रेंथ पे भी। तो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे कुछ स्ट्राइक वाइक का कुछ है, इसलिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेटिंग देखने को मिल रहा है कि 8.57, यहाँ पे आपको इंटरनेट ऑन कर देना है। इसके बाद तो इसके बाद आपको चले जाना है सेटिंग्स में वहीं पर, और मैं आपको स्टेप बताने वाला हूँ पूरे अभी क्या क्या आपको करना है। तो वहीं पे चले जाना है आपको एक्सेस पॉइंट नेम में, और डिफ़ॉल्ट सबसे पहले कर देना है। तो नॉर्मली डिफ़ॉल्ट में हमको यही सेटिंग मिल जा रही है। तो यहाँ पे हमको न्यू APN, आपको कहीं से भी ऐड APN कुछ भी ऑप्शन मिलता है वहाँ पे चले जाना है, और यहाँ पे लिख देना है आपको वी कैपिटल में वी आई, और ये यहाँ पे लिख देना V I four G, G capital लिख देना है इस नेम में, ठीक है। तो यहाँ पे ओके कर देना है, और APN को आपको not set, proxy not set, port not set, ये APN setting में आपको यहाँ पे लिख देना है सिंपली इंटरनेट, स्मॉल में ही लिख देना है आपको पूरा इंटरनेट, ओके कर देना है। और नीचे proxy not set, port not set, user name में लिख देना है आपको V I dot net, V I dot net करके ओके कर देना है। और पासवर्ड नहीं डालना है, सर्वर आपको नॉट सेट रखना है। सर्वर में आपको पासवर्ड नॉट सेट, और सर्वर में आपको डालना है W W W dot, sorry यहाँ पे मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर आ रहा है, W W W dot Google dot com, यहाँ पर आपको डाल देना है गूगल डॉट कॉम, ओके कर देना है। और उसके बाद में आपको ध्यान से सुनिए, ये इंपॉर्टेंट सेटिंग हो जाती है। APN प्रोटोकॉल आपको I P V four and I P V V six पे ही रखना है इनको सेम। और यहाँ पे बैरियर पे आ जाना और यहाँ पे आपको सेव कर देना है, एल टी ई पे सेव कर देना है। और ये ओके करने के बाद आपको यहाँ पे मोर का ऑप्शन मिलेगा, आपको डिफरेंट तरीके से ऑप्शन मिल सकता है, जिसमें आपको इसको सेव कर देना सिंपली। तो यहाँ पे सेव हो चुका है, अब इसको वी आई 4G को सिलेक्ट कर देना है। तो अब यहाँ पे हम internet speed देखेंगे। इसके लिए मुझे सबसे पहले अपने सिस्टम को रीबूट करना पड़ेगा, आपको भी रीबूट करना पड़ेगा। तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर दीजिए और उसके बाद में मैं भी कर लेता हूँ और उसके बाद में आगे का रिजल्ट आपको दिखाता हूँ नेट स्पीड कैसी चल रही है। तो वीडियो में बने रहिए। तो अब हमारा APN सेट हो चुका है, तो अब हम स्पीड टेस्ट करने वाले हैं इस न्यू APN setting का। तो वीडियो को स्किप मत करिए अब, क्योंकि आपको डायरेक्टली रिजल्ट मिलने वाला है। तो यहाँ पे हमारा स्पीड टेस्ट एप्लीकेशन ओपन हो रहा है और हम सीधा ही चेक करने वाले हैं स्पीड अपने न्यू APN setting की। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे सर्वर को एक्सेप्ट कर रहा है, तो यहाँ पे पिंग पिंग तो बहुत ही बढ़िया है, यहाँ पे सेवेंटी सिक्सटी नाइन का पिंग आ रहा है। तो पिंग इसमें आपको बहुत बढ़िया मिल जाना है इस सेटिंग पे। डाउनलोड स्पीड आप देख सकते हैं twenty two point thirty seven M B P S, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है। और ऊपर से अपलोड स्पीड भी वन एम बी प्लस यहाँ पे अभी तक तो हमको देखने को मिली है। तो यहाँ पे हमको देखने को मिली है, फाइनल रिजल्ट मिल रहा है one thirty four, one thirty four तक की आपको सेटिंग्स में आपको internet speed अपलोडिंग की मिल रही है और 22 एम बी पी एस आपको डाउनलोडिंग स्पीड मिल रही है। तो होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो इस APN setting को ट्राई करिए और वीडियो अगर आपने लास्ट तक देखा तो थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर दोगे तो नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। Thanks for watching, take care friends.